हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। साथियों, अगर आप टीचिंग लाइन से हैं या देश के किसी भी कोने से टीचिंग लाइन से जुड़ी हुई बड़ी खबरें पाना चाहते हैं तो आज ही आपका अपना हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, अभी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है और खबर क्या है, हालाँकि इस टाइप के मामले आपने पहले भी देखे होंगे, हिमाचल प्रदेश से भी आपने कुछ ऐसी अपडेट सुनी होगी कि जो छात्रवृत्ति का पैसा मिलता है उस पैसे को अफसर डकार गए। मतलब जो एससी, एसटी या ओबीसी कैंडिडेट्स को जो पैसा मिलता है, गवर्नमेंट पैसा देती है, उस पैसे को जो अफसर हैं वो अफसर डकार गए, उसे खा गए उस पैसे को। ऐसा मामला आपने पहले हिमाचल प्रदेश के अंदर सुना होगा, लेकिन हिमाचल प्रदेश के बाद अब हरियाणा में भी ये मामला देखने को मिल रहा है और लगभग 15 करोड़ का जो घोटाला किया गया है, 15 करोड़ रुपए जो बच्चों को मिलना था गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया पैसा, उसे अफसर खा चुके हैं। और सबसे बड़ी हैरान करने वाली बात यह कि इसमें से 3 करोड़ रुपए का जो घोटाला है वो सोनीपत के अंदर है, मतलब 3.5 करोड़ रुपए का जो घोटाला है। तो अब बात यह आती कि मतलब ऐसा क्यों हो रहा है। और सबसे बड़ी बात साथियों मैं आपको बताना चाहता हूं, ये नहीं कि सिर्फ या, मतलब ये छात्रवृत्ति का प-, पैसा, इवन आपको पता होगा जैसे गवर्नमेंट की तरफ से आ, राशन दिया जाता है गरीबों को, जैसे राशन दिया जाता है उसमें सभी कैटेगरीज के लोग होते हैं, उसमें राशन दिया जाता है, 5 किलो गेहूं दिया जाता है, या मतलब बहुत सारी ऐसी चीजें दी जाती हैं जो ऊपर से आ जाती हैं लेकिन नीचे वो दी नहीं जाती। तो गवर्नमेंट से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस टाइप की जो चीजें मिलें उसे डायरेक्टली मतलब लिंक करके मतलब डायरेक्टली अकाउंट में दिया जाए। और जैसे अभी ये हो रहा है और जो ये ऑफिसर्स हैं तो इन पे मतलब सख्त कार्रवाई की जाए। ऐसे नहीं, अगर इस टाइप से इन्हें ढील दे के छोड़ दिया जाए तो इससे मुझे नहीं लगता कि आगे कुछ फायदा होने वाला है। क्योंकि देखो गवर्नमेंट की तरफ से जो पैसा दिया जा रहा है गरीबों के लिए जो पैसा है, तो वो किसी भी गरीब के लिए मुझे नहीं लगता कि ऐसे अफसर को खाना चाहिए। और जब तक कानूनी कार्रवाई सख्त रूप से नहीं होगी तो ये लोग ऐसा करते रहेंगे, तो बहुत गलत है ये। इसके बाद बताना चाहता हूं, जैसे आप देखते हैं राशन वगैरह दिया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें सारी कैटेगरीज के लोग होते हैं, 5-5 किलो पर पर्सन राशन दिया जाता है। तो वो आपको पता होगा, आप अगर गांव से हैं तो आपने देखा होगा कि वो राशन कितने लोगों तक पहुंच पाता है। देखो मैं हरियाणा से हूं तो मैं अपने आसपास जैसे जिन लोगों से पूछता हूं तो ज़्यादा लोगों को मिलता नहीं है, कई कई महीने के अंदर वो राशन आता है। गवर्नमेंट की तरफ से सुनने में आता है कि वो हर महीने दिया जाता है, लेकिन बहुत गंदा सिस्टम है। इस सिस्टम से लड़ने के लिए गवर्नमेंट को मतलब कुछ ना कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेने चाहिए। तो अभी ये अपडेट है, इसके बाद कुछ और अपडेट मैं आपको बताना चाहूंगा।
इसके बाद जो और मामले देखे गए हैं, सबसे पहले जो शिक्षक को मतलब एक मोरल माना जाता है, लेकिन अगर वही शिक्षक चीटिंग करते हुए पकड़े जाएं, वही टीचर जो शिक्षक बनने वाले हैं, जो कैंडिडेट्स, वो नकल करते हुए पकड़े जाएं तो आपको कैसा लगेगा? थर्टी फर्स्ट इकतीस जो भावी शिक्षक हैं नकल करते हुए पकड़े गए हैं। जैसा आप जानते हैं Deled की जो परीक्षा चली हुई है फर्स्ट ईयर की, जिसमें रीअपियर और नियमित दोनों की परीक्षा चली हुई है, तो उस परीक्षा में क्या हुआ है कि थर्टी पर मतलब थर्टी फर्स्ट नकल के मामले सामने आए और ये कैंडिडेट्स वो हैं जो शिक्षक बनने वाले हैं। तो साथियों, मैं आपसे बस यही कहना चाहता हूं कि अगर आप अभी भी इस परीक्षा में, मुझे नहीं लगता कि ये बहुत बड़ा लेवल है, क्योंकि इससे आगे सी टेट भी देना आपको, एस टेट भी देना, टेट एग्जाम देने, इसके बाद और भी बड़ी परीक्षाएं देनी है। अगर आप इसमें ही ऐसा करेंगे तो आप शिक्षक बनने का सपना छोड़ दे बिल्कुल। और देखो, अगर इस टाइप के शिक्षक आगे जाएंगे तो मुझे नहीं लगता कि शिक्षा व्यवस्था उससे अच्छी होने वाली है। हम पिछले कुछ समय से देख रहे हैं कि जो शिक्षा का स्तर है वो आगे उठ भी रहा है, क्योंकि शिक्षक अच्छी क्वालिटी के जा रहे हैं। अगर इस टाइप के शिक्षक आगे जाएंगे, क्योंकि आगे आप लोग फिर भी शॉर्टकट यूज करेंगे, अगर शॉर्टकट यूज करेंगे तो बच्चों का नुकसान सीधे तौर पे होता है, क्योंकि अभी भी क्या है कि ऐसे गंदे लोग मिल जाते हैं, ऑफिसर लोग भी मिल जाते हैं जो शॉर्टकट को सपोर्ट करते हैं पैसे के लिए। तो ये बहुत गलत है, बहुत दुख हुआ ये देख के। तो फ्रेंड्स, ये अपडेट है, आप दोनों अपडेट पे जरूर विचार दें कि वीडियो कैसी लगी और मतलब आपके क्या विचार हैं। Good bye, take care, thank you, जय हिंद।